मित्रों वैसे तो हिमाले को दीवों के देव महादेव का स्थान माना जाता है और ऐसा भी कहा जाता है कि आज कलियों के इस दौर में भी हिमाले अपने भीतर कई राज छिपाए हुए है मननेता है कि आज भी यहाँ रामायन वह महाभारत के कई पात्र रहते हैं अब मित्रों इस बात में कितनी सच्चाई है ये जानने के लिए बने रहे हमारे इस वीडियो के अंततर और ऐसी ही exclusive वीडियोज देखने के लिए एक छोटी सी धनराशी के जरीए आप जुड़ सकते हैं हमारे चैनल दर डिवाइन टेल से बता दे की हिमाले में आज भी ऐसी कई जगे हैं जिने देवी देवताओं वो तपस्यों के रहने की जगा माना जाता है यहाँ पर जैन, बौध और हिंदू सादू संतों के कई प्राचीन मठ वो गुफाए हैं माना जाता है कि गुफाओं में आज भी ऐसे कई तपस्वी हैं जो कई हजार सालों से तप में ही लीन है इस संबंद में आगे जानेंगे कि महभारत और रामायन काल के वो कौन-कौन से लोग हैं जो आज भी हिमाले में रहते हैं उससे पहले हमारा ये समझना जरूरी है कि हिमाले का विस्तार कहां तक है तो भारत के राज्ये जम्मू कश्मीर, सियाचिन, उत्राखन, हिमाचल, सिक्किन, असम और अरुनाचलतर हिमाले ने अपनी जड़े फैला रखी हैं इसके साथ ही उत्तरी पाकिस्तान, उत्तरी अफगानिस्तान, तिब्बत, नेपाल और भुटान जैसे कई देश भी हिमाले का ही हिस्सा है अब मित्रों आईये जानते हैं उन्हें रामायन काल के महापुरुशों के बारे में जो आज भी यहां रहते हैं अत्री रिशी, अत्री परमपिता ब्रह्मा जी के पूत्र थे, उन्होंने करदम की पूत्री अनुसुया से विवहा किया दत्तत्रे चंद्रमा और दुर्वासा इन्ही के पूत्र थे और हिमाले के ही किसी शेत्र में रहते हैं रिशी वशिष्ट मित्रो बतादे की वशिष्ट नाम से पूरातन काल में कई रिशी हुए एक वशिष्ट ब्रह्मा जी के पूत्र थे, दूसरे एक श्वाकु के काल में हुए तीसरे राजा हरीश्चंदर के काल में, चोथे राजा दिलीप के काल में, तो वहीं पांचवे अयोध्या के राजा दश्रत के और चटवे द्वापर युग में हुए बतादे की पहले परंपिता ब्रह्मा के मानस पुत्र, दूसरे मित्रवरुन के पुत्र और तीसरे अगनीदेव के पुत्र कहला है, पुरानों में कुल बारा वशिष्टों का जिक्र मिलता है, और बतादे की वेदव्यास की तरह ही, वशिष्ट कोई नाम नहीं, बल्कि एक पद हुआ करता था, कहा जाता है कि जो ब्रह्मा जी के पुत्र थे, वो आज भी जीवित है, और उनका निवास्थान हिमाले के ही किसी शेत्र में बताया जाता है, राजा बली, मित्रों असुरों के राजा बली या फिर बाली के बारे में, पुरानों में कई बार जिक्र मि और तो और वो देवताओं का भी घुर विरोध करता जिस कारण विश्णूजी ने कशप रिशी के यहाँ वामन रूप में अवतार लिया और राजा बली से दान में तीन पग धरती मांग ली राजा बली ने उसे सीधा साधा ब्रहमन समझ कर तीन पग धरती दान देने का बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने उसे चिरन जीवी होने का वरदान दिया कहा जाता है कि राजा बली आज भी जीवित है और वो हिमाले की ही किसी गुफा में रहते हैं जामवन गंदर्व माता और अगनिदेव के पुत्र जामवन्त को रिक्षपती भी कहा जाता है उन का नाम चिरन जीवियों में शामिल है और ये कल्यूग के अंत तक जीवित रहेंगे कहा जाता है कि हिमाले की किमपूरुष नामक एक स्थान पर ये आज भी निवास करते हैं परशुराम श्रीहरी के छटे अवतार परशुराम जी कलीकाल के अंत तक सरशरीर इस धरती पर माननेता है कि भगवान विश्णू के कल्यूग में होने वाले कल्की अवतार में परशुराम जी ही उन्हें वेद और शस्त्रों की शिक्षा देंगे वह कल्की भगवान को शिवजी की तपस्या करके उन्हें दिव्यास्त्र प्राप्त करने में भी सहायता करेंगे मित्रो भगवान परशुराम जी के बारे में कहा जाता है कि वो अभी भी हिमाले के महिंद्र परवत पर निवास करते हैं मारकंड़े बोलिनाद के परमभक्त रिशी मारकंड़े ने उनकी कठीन तपत्या की और उन्हें प्रसंद किया था उन्होंने ही महा मृत्यूंजे जाब को सिद्ध करके मित्यू पर वेजय प्राप्त की थी और वो हमेशा के लिए अमर हो गए मित्रो ऐसा कहा जाता है कि वो आज मी हिमाले की ही किसी गुफा में रहते हैं हनुमान अंजनी पुत्र को एक कल्ब तक इस प्रिथ्वी पर रहने का वर्दान मिला था श्रिमत भागवत पुरान की माने तो हनुमान जी कल्यूग में गंद मादन परवत पर निवास करते हैं और आज की तारीक में ये शेत्र तिबबत के इलाके में आता है लंकापती रावन के छोटे भाई विबीशन का भी नाम चिरन जीवियों में आता है और वो भी राम जी के बहुत बड़े भक्त थे जिस कारण ही भगवान ने प्रसंद होकर उन्हें चिरन जीवी होने का वर्दान दिया था वो भी हिमाले के ही किसी शेत्र में रहते हैं और मित्रों अब बात करते हैं महभारत काल के लोगों की महभारत काल में भगवान कृष्ण ने अशुथामा को श्राब दिया था कि वो 3000 वर्षों तर सरशरीर इसी प्रिथ्वी पर भठकते रहेंगे तब अशुथामा ने रिशी वेदव्यास से कहा था कि आप जहां रहेंगे मैं भी वही रहूंगा क्यूकि उसने अभिमन्यों की पत्नी उत्तरा के गःडब पर भमास्त्र से प्रहार कर दिया था जिस कारण उत्तरा के गर्ब में पल रहे शिशु की मित्यू हो जाती है रिशी व्यास मित्रों हिंदू धर्म के वेदों के चार भाग करने के चलते रिशी पराशर और सत्यवती के पुत्र कृष्ण देवपायन रिशी को ही आगे चलकर वेदोयास कहा जाने लगा उन्होंने महाभारत वह पुरानों की रचना की थी और मानेताओं के अनुसार वो कई यूगों से जीवित हैं और कल्यूग में भवान कल्की के अवतार के समय वो भी प्रकट होंगे मनेता है कि वेदोयास जी आज के समय में भी हिमाले में ही रहते हैं कृपाचारे गौतब रिशी के पुत्र शर्दौान के पुत्र कृपाचारे जी महाभारत युद्ध में कौरवों की और से लड़े थे और इनका नाम भी जीवित बचे हुए 18 महायोदाव में आता है कृपाचारे अशोथामा के मामा और कौरवों के कुल गुरू थे और उन्हें भी चिरन जीवी रहने का वर्दान प्राप्त था यही कारण है कि कहा जाता है कि वो आज भी हिमाले की ही किसी गुफा में रहते हैं अब मित्रो इन सभी चिरन जीवियों के बारे में जानकर आपके मन में एक प्रशन और उठ रहा होगा कि आखिर ये सभी लोग हिमाले में ही क्यों रहते हैं और आंग से संबंदित बिमारियों से ग्रसित नहीं होते। प्राचीन काल में यहाँ देवताओं का निवास होता था। और इसी कारण इसे देवात्मा हिमाले भी कहा जाता है। ऐसी माननता है कि कस्तूरी मिर्क जैसे रहस्य मैं जी और यती का निवास भी हिमाले में ही है जो एक विशालकाय हिमानव है जो आज भी मानव जाती के लिए एक रहस्य ही बना हुआ है तो मित्रों आज हमने जाना कि कल्यूग में कहा रहते हैं रामायन और महाभारत के ये पा आखा बहुत बहुत शुक्रिया